हेलो एवरिवन वेल्कम बैक अज मैं बिना भीगोई बना रही हूं जो कि मैं अपनी सासू मासे सीखा है इसके निया हमके भठ को ले लें और तवय में भून लेंगे और यह जिए फटफट की आवज आरही है इसका मतलल हमारे भठ भून गए है यह गिरेना करके इसलिये में उप झनी रग दी है यह मैं इसे मिक्सी में बार एक पीस लोगी इस तरीके से ये देखिए जितना बार एक पीस इंगे उतना अच्छा टीस्टी बनता है अब मैं यहां पर ले रहे हूं एक कड़ा में थोड़ा सा ओईल उसमें डाल दिया जीरा हींग और जख्या के बीच इसमें लहसुन का तड़क इसे एक थोड़ा बेस मिल जाएगा और थोड़ा थिक सा भी बनता है मतलब गाड़ा-गाड़ा से बनता है जैसे हम कड़ी बनाने के लिए डालते हैं बस हमें वैसे गोल बनाना है दोनों को फिर हम अच्छे से भून लेंगे आप देख लेना आपको कितने लोग के लिए उसके हसाब से आप आटा और भट वगेरा मिलाना मैं यह दो लोग के लिए बना रही हूँ तो उसके हसाब से मैंने क्वांटिटी लिए भट और आटा मेरे अच्छे से भून गया है अब इसे मैंने एक बरतन में निकाल लिया है फिर से मैं एक कड़ाय में तेल लूंगी जीरा वगरे तो मैंने पहले ही डाला है तो अमें सीधे इसमें डाल रही हूँ प्यास और उसके बाद डालोंगी कटे वी टमाटर मिर्ची जो गाउं का ट्रिशल बनता है भिगा के पीसके उसमें यह टमाटर वगरे नहीं पड़ता है आपकी मर्जी टमाटर डालना है तो डालों नहीं तो नहीं मेरी सासुमा ने जब फर्स्ट आम जे सिकाया तो टमाटर डाला था तो इसके मैं भी टमाटर डाल रही हूँ थोड़ी खटास सी आ जाती है उसके बाद हम बेसिक से मसाला डालेंगे हल्दी नमक मिर्ची धनिया पाउडर जीरा पाउडर यह जीरा बेसिक और मैं कम लोग के लिए बना रही हूँ गरम पाने डालने से एक तो टेस्ट भी अच्छा आता है और यह थोड़ा मिलाने में मतलब इजी हो जाता है यह गांठे नहीं पड़ती इसमें यह देखे मैं अच्छे से मिला दिया है सारी गांटे खतम हो गई है बोलते है डुपके को जितना पकाओ उतना अच्छा टेस्ट आता है गाउ में तो घंटो घंटो के लिए चूले में पकाते हैं बट यहां तो इतने देर तक नहीं पकाऊंगी मैं क्योंकि मैं कम क्वांटिटी में ही बना रही हूँ फिर भी 15-20 मिनेट तो मैं इसे अच्छे से बटेशल लंच बनके रैडी हैं भटे डूपके और चावर, जब भी घोय बिना घुपके बनाते थे जब सासुमा से तरीक के नहीं बनाते थे जब और सच में बहुत तब तो आपको मेरी रेस्पी कैसी लगी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेर और कमेंड बाइब